हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh। और बच्चों ने बहुत डिमांड करी थी कि ILA का रजिस्ट्रेशन, ILA का रजिस्ट्रेशन हमें कैसे लेना है, यानी कि indian library association का आपको रजिस्ट्रेशन कैसे लेना है, मेंबर्स कैसे बनने हैं। और मेरा library का यानी कि ILA का मुझे कार्ड मिला नहीं, क्योंकि अब जब मैंने कराया था रजिस्ट्रेशन थोड़ा सा वो वहीं जाके करा रखा है, तो इसलिए वो मुझे कार्ड मिला नहीं, पर ILA का रजिस्ट्रेशन मेरे पास भी है। ठीक है, तो ILA का रजिस्ट्रेशन लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना, सर्च करना है ILA। ठीक है, ILA सर्च कर दिया आपने गूगल पर। गूगल पर जैसे ही सर्च करोगे तो फिर यहाँ पर आ जाएंगे, हम ILA की साइट पर चले जाएंगे। ये आ गई ILA की साइट। ठीक है, आपको दिख रही होगी ILA की साइट। ILA की साइट आप, आपको कुछ नहीं करना है, मेंबर्स एंड सब्सक्रिप्शन पे जाना है। यहाँ पर मेंबर्स एंड सब्सक्रिप्शन में अलग-अलग तरह के मेंबर्स एंड सब्सक्रिप्शन मिलेंगे। ये है ई सेक्शन यानी कि ई सर्टिफिकेट का section, add profile, registration offline, यहाँ पर ये वाला सेक्शन मैंने चुन रखा था, registration online and lifetime members. ठीक है, अब लाइफ टाइम मेंबर्स पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे ये आ जाएगा आपको लाइफ टाइम मेंबर का नाम एंड उनका आईडी। देखते हैं इसमें लाइफ टाइम में हम कर देते हैं नाम, सर्च करते हैं, अगर हमारा नाम दिखा रहा होगा वैसे तो। चलिए, बहुत बड़ी लिस्ट है तो उसमें ढूंढना मुश्किल है। चलिए अब हम अपने पे चलते हैं। ये आपको library के मेंबर्स के नाम मिल जाएंगे। इसमें आपका library के यानी कि library का यहाँ पे जोन करके अपना। अब चलते हैं, बैक करते हैं। इसमें क्या हो गया, होम पेज पे चलते हैं। ठीक है, ये आ गया आपका होम पेज। अब आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। अब आपको यहाँ आना है, library और रजिस्ट्रेशन का जो है यहाँ पर आना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन का यानी कि आपको रजिस्ट्रेशन वाले पेज पर लेके जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपने पीएचडी होल्डर है, भाई पीएचडी होल्डर पहली बात तो उसे सब कुछ पता है, रजिस्ट्रेशन उसने कर लिया होगा। ठीक है, यानी कि पीएचडी होल्डर है तो डॉक्टर लगा लेना, आदमी है तो मिस्टर लगा लेना और औरतें यानी कि मैडम से तो मिसिस लगा लेना या मिस लगा लेना, क्योंकि ये हमारे यहाँ कुछ भी परंपरा मान लो या कुछ भी। तो यहाँ अब यहाँ पे लिखना है आपको फर्स्ट नेम, जैसे आप एग्ज़ाम फॉर्म भरते हैं वैसे ही यहाँ पर लिखना है आपको फर्स्ट नेम। जैसे कि मान लीजिए मेरा नाम आशीष कुमार सिंह है तो आशीष कुमार और यहाँ लिखूँगा मैं सिंह, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आप लिखेंगे, जैसे चलिए हम भर के भी देखते हैं, आशीष कुमार एस आई सी, यहाँ सब कैपिटल में लिखना है, मैं अभी ऐसे ही लिख रहा हूँ। यहाँ पर एड्रेस लिख लीजिए, कुछ भी लिख लीजिए, आपने पूरा एड्रेस लिखना है क्योंकि आपके एड्रेस पर आप जो पैसे दोगे वो उसका कार्ड आएगा, यानी कि कार्ड आपको मिलेगा। फिर आपको कहाँ का कंट्री क्या है, आपकी कंट्री है हमारी इंडिया, यानी कि इंडिया कंट्री है, इंडिया इंडिया इंडिया। रीज़न आपका रीज़न इंडिया अब आएगा रीज़न, यानी कि आप कहाँ से हैं। मान लीजिए हम दिल्ली से हैं, हम तो दिल्ली से हैं तो दिल्ली सेलेक्ट कर लिया। अब दिल्ली के बाद ही आ जाएगा सेक्शन, अब पूछेगा आप दिल्ली कौन से में, तो दिल्ली हमने मान लिया न्यू दिल्ली में। फिर न्यू दिल्ली में जिप कोड पूछेगा आपसे, जिप कोड कुछ भी डाल दीजिए, जिप कोड में डाल देता हूँ one one six zero nine eight, कुछ भी डाल दिया मैंने, ऐसे ही डाल दिया अभी। फिर यहाँ आपसे पूछा जाएगा नंबर, नंबर मान लीजिए हमने डाल दिया six five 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 five, यानी कि कुछ भी डाल दिया हमने, कितने डिजिट का नंबर हो गया दो दो चार दो छः, ठीक है। अब ईमेल एड्रेस डाल दिया, ईमेल एड्रेस भी हमने ऐसे ही डाल दिया कुछ भी, at the rate Gmail dot C O M. अभी आपको बताने के लिए कर रहा है तो इसलिए इसका ध्यान रखना, मेरी कोई भी इस तरह की ईमेल आईडी नहीं है ना, ना मेरा नंबर है, ठीक है। पासवर्ड आपको एक कैरेक्टर बड़ा एक छोटा, यानी कि जैसे कि ए बड़ा ये है, ठीक है, at the rate one two three अपने हिसाब से कंफर्म कर लेना, यानी कंफर्म पासवर्ड डाल देना at the rate one two three. फिर आएगा प्लान, अब आपको प्लान लेना है ये, इसमें बहुत सारे प्लान है, हमें कोई भी नहीं लेना, हमें लेना है ये वाला प्लान, यानी कि library लाइफ टाइम मेंबर, ये लाइफ टाइम मेंबर आ गया। अब आपके पास ये देखिए ये आ गया, a person for the library profession can become a library यानी life time member of I L A on pay. कितने करने हैं, मैंने कहा था ना पंद्रह सौ पचास रुपये इंक्लूडिंग जो भी पे यू मनी चार्ज होगा। तो यहाँ पर इतने रुपए का आपको इंतजाम कर लेना है, यानी कि आपके पास होने चाहिए। फिर आएगा जोन, जोन में, हम दिल्ली जोन में। पेमेंट पे यू पे आ गए, यानी कि ये फॉर्म आपको चेक कर लेना है। और ख़ासकर इस चीज़ को ध्यान रखना है, नाम और ये वाला एड्रेस, एड्रेस इसके बिना आपको कुछ नहीं है। अगर आपने यहाँ पे गलत भर दिया तो आपको दिक्कत होगी, वैसे एडिटिंग हो जाती। फिर हम करेंगे, यानी कि ये सब चीज़ें भरने के बाद आपको पासवर्ड लिख के रख लेना है, ईमेल आईडी, ये सब चीज़ें सही बनना है। फिर आता है सबमिट। ये सबमिट आपको घुमा के लेके जाएगा पे यू पेज पर, यानी कि पे यू पेज पर आएगा। और पे यू पेज में आपको इस पर भूल कर भी मत करना, क्योंकि आजकल यूपीआई पे दिक्कत चल रही है। अगर हमारी बुक भी आप ले रहे हो तो यूपीआई से मत लेना, क्योंकि यूपीआई में दिक्कत चल रही है। कार्ड पर जैसे ही आप कार्ड पर क्लिक करोगे, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे, ये कार्ड की डिटेल मांगेगा। कार्ड की डिटेल डालना, एक्सपायर डेट डालना, सीवीसी नंबर डालना, कार्ड का नंबर डालना और सिक्योरिटी इसमें मत करना। और जैसे ही आप करोगे प्रोसीड करते ही आपकी पेमेंट हो जाएगी और पेमेंट होने के बाद नेक्स्ट पेज खोल दिया जाएगा आपके लिए और आपको एक मैसेज आ जाएगा ईमेल पर। इतना सा प्रोसेस है अगर आपको ऑनलाइन करना है। फिर आपका कार्ड वार्ड सब ऑनलाइन आएगा और सारी चीज़ें ऑनलाइन होएंगी। ठीक है बच्चों, ये आपको समझ में आ गया होगा कि आपको किस किस तरह से करना है। अगर इसमें भी कोई दिक्कत हो, अभी भी कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हैं। मैंने फेल कर दी क्योंकि मुझे करना ही नहीं है, जब मेरे पास है रजिस्ट्रेशन तो मुझे करना क्या। तो अब आप देख लीजिए कैसे करना है आपको ऑनलाइन, जैसे ऑनलाइन करना है ऑनलाइन, यहाँ पर आपको प्रोफाइल ऐड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, सॉरी यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, ये आपको library आईडी, जो आपको आईडी जो मिलेगी वो और पासवर्ड डालकर यहाँ पर कर लेना। ठीक है, चलिए ये फिर उसी पेज पे लेके आ रहा है। हाँ, खासकर इसका ध्यान रखना, कोई भी इतना ज़्यादा मत समझना कि गलत चीज़ है। यहाँ पर library मेंबर के लिए नहीं है, library association के लिए लेनी है हमें मान्यता, हमें library मेंबर के लिए नहीं है, हम मेंबर हैं library की। देखिए library association में क्या लिखा हुआ है, एक तो ये लिखा हुआ है पहली बात तो any other library association for the Indian can be member of ILA payment, इतना ये ईयरली होता है। library में जो ये है लाइफ टाइम मेंबर वही लेना है हमें। ठीक है, तो लाइफ टाइम मेंबर लेके अपना कार्ड बनवा लिए अगर आपको library का रजिस्ट्रेशन कराना है तो। ठीक है बच्चों, अब आपको समझ में आ गया होगा ILA का रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है, किस तरह से कराना है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने सभी के साथ कि ILA का रजिस्ट्रेशन कैसे कैसे कराना होता है। ठीक है बच्चों, thank you.